हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग 25 अक्टूबर 2021 के जो टॉप 10 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं उनको आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जो सभी एग्जामों में पूछा जाता है, चाहे आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप वनडे एग्जाम की या एसएससी, बैंक, पीओ, इवन किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, करंट अफेयर के जो है चार से पाँच क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और इसे आप डेली बेसिस पे तैयार कर सकते हैं। अगर डेली बेसिस पे आप न्यूज़पेपर्स हो गया, न्यूज़ हो गया नहीं देख पाते हैं तो हम प्रयास करते हैं कि पूरे दिन के अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण घटनाएँ घटित हुई हैं उनको जो है वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करें। तो आज के इस वीडियो में हम लोग 25 अक्टूबर 2021 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर को जो है यहाँ पर कवर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर एक को देखते हैं। पहला जो हमारा क्वेश्चन इसमें है, देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2021 के लिए निम्न में से किसे सखारोव पुरस्कार से जो है सम्मानित किया गया है। इन चारों विकल्पों में से अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जवाब दे सकते हैं। देखिए किसी भी क्वेश्चन का अगर आपको आंसर पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा, अदरवाइज मैं राइट आंसर भी बताता हूं और क्वेश्चन से जुड़े जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उनको भी क्लियर करने का प्रयास करता हूं। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number C, Alexei Navalny. Question में यही पूछा गया कि वर्ष 2021 के लिए निम्न में से किसे सखारोव पुरस्कार के लिए जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है। तो एलेक्सी नवली नवलनी को जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है, किससे? सखारोव पुरस्कार से। अब ये सखारोव पुरस्कार क्या होता है और इसके बारे में अच्छे से और डिटेल में समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि यूरोपीय संसद ने यूरोपीय संघ के शीर्ष मानवाधिकार पुरस्कार 2021 के लिए विचार की स्वतंत्रता के लिए सखारोव पुरस्कार कैद रूसी विपक्षी नेता एलेक्सी नवलनी को प्रदान किया है। यानी कि ये रूस में जिनकी सरकार है व्लादिमीर पुतिन की, उनके विरोध में कह लीजिए या उनके अपोजिशन में एक लीडर नेता है जिनका नाम है एलेक्सी नवलनी और ये वहाँ पर कैद हैं। इनको जो है यहाँ पर यूरोपियन या यूरोपीय संसद ने जो है यूरोपीय संघ के शीर्ष मानवाधिकार पुरस्कार 2021 के लिए जो है यहाँ पर या उसके द्वारा उनको सम्मानित किया गया। किससे? सखारोव पुरस्कार के द्वारा। देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि 45 वर्षीय कार्यकर्ता को व्लादिमीर पुतिन के शासन के भ्रष्टाचार के खिलाफ अथक रूप से लड़ने के लिए उनकी अपार व्यक्तिगत बहादुरी के लिए सम्मानित किया गया। यानी कि अपोजिशन में जिनकी सरकार है उनके खिलाफ लड़ने के लिए यहाँ पर यूरोपीय संसद के द्वारा जो है यहाँ पर सखारोव पुरस्कार से इनको क्या किया गया, सम्मानित किया गया है। इसे आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसी बड़ी शक्ति या बड़ी पावर के अपोजिशन में खड़ा होकर उनसे लड़ना अपने आप में एक बहादुरी का काम है। आपको पता है कि रूस में यहाँ पर व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन की जो है गवर्नमेंट है और उनके खिलाफ यहाँ पर एलेक्सी नवलनी ने जो है भ्रष्टाचार के खिलाफ जो है आवाज़ उठाया, विरोध किया, तो उसके लिए इस, उनकी इस बहादुरी के लिए जो है यहाँ पर उनको सम्मानित किया गया। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन का डिटेल क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में एम के फाइव फोर टारपीडो खरीदने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है। इन चारों में से अगर आपको आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number C, America. Question में यही पूछा गया कि रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में एम के फाइव फोर यानी फिफ्टी फोर टारपीडो खरीदने के लिए अमेरिका के साथ जो है समझौता किया है। अमेरिका की राजधानी क्या है? वाशिंगटन डीसी। इसे भी आपको याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया का कैनबरा आपका है, जापान का टोक्यो है, फ्रांस का पेरिस। तो इसको भी आपको याद कर लेना। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि भारत के रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में भारतीय नौसेना को मजबूत बनाने के उद्देश्य से पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई के लिए एम के फाइव फोर टारपीडो और चाफ व फ्लेयर्स जैसे जो है एक्सपेंडेबल खरीदने के लिए अमेरिका के साथ समझौता किया है। ठीक है, इसे आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी भारत के रक्षा मंत्रालय ने जो है भारतीय नौसेना को मजबूत बनाने या मजबूत करने के उद्देश्य से जो है पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई के लिए एम के फिफ्टी फोर टारपीडो और चाफ फ्लेयर्स जैसे एक्सपेंडेबल खरीदने के लिए अमेरिका के साथ यहाँ पर समझौता किया, इसे आपको याद रखना है। अब देखिए इसके लिए कितना खर्च किया गया है भारत के रक्षा मंत्रालय की तरफ से, तो इसको खरीदने के लिए 423 करोड़ रुपए जो है खर्च किए गए हैं। उसके बाद से ये सारा कुछ सिस्टम इनको मिल पाएगा, यानी लागत कितनी लगी है, खर्च कितना किया गया, इसे भी आप याद रख सकते हैं, 423 करोड़ करोड़। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से आईसीसी और किसने समझौता किया है इन चारों में से। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यूनिसेफ और आईसीसी ने जो है बच्चों के मानसिक मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से जो है आपस में समझौता है कि, समझौता किया है। यहाँ पर किसने? आईसीसी और यूनिसेफ ने, इसे आपको याद रखना है। और आइए इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी जान लेते हैं। और एक बात याद रखिएगा, यूनिसेफ का जो फुल फॉर्म है यूनिसेफ का यहाँ पर वो है आपका यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड जो है इसका फुल फॉर्म होता है, ये भी आपको याद कर लेना है। देखिए इस, इसमें मैंने पहले पॉइंट में मैंने बताया आप सभी को कि बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से आईसीसी और यूनिसेफ ने समझौता किया है। आईसीसी यानी यहाँ पर इसका फुल फॉर्म आपको रखना है, इंटरनेशनल क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड जो है इसका यहाँ पर फुल फॉर्म हो जाएगा आईसीसी का।
सॉरी, इसे आपको याद रखना है। आईसीसी का जो फुल फॉर्म है आपका वो है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जो है इसका पूरा फुल फॉर्म होगा, बोर्ड मत याद रखिएगा, काउंसिल होगा, ठीक है। और इसके बाद से मैंने नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि इस अभियान के तहत आईसीसी के वैश्विक मंच का प्रयोग इस विषय पर यूनिसेफ के कार्यों के प्रचार के लिए किया जाएगा, जिसमें प्रसारण और डिजिटल चैनल शामिल होंगे। और इसमें कहा गया है कि कोरोना महामारी से यह समस्या विकराल हो गई है और 10 से 19 वर्ष की उम्र के बच्चों में 7 में से एक मानसिक परेशानी से जूझ रहा है। यानी कि कोविड का ये जो पूरा सीन चला है आपका एक से डेढ़ साल या दो साल कह लीजिए, इसके बीच में जो है 10 से 19 वर्ष की उम्र के जो भी बच्चे हैं वो मानसिक समस्याओं से पूरी तरीके से जूझ, जूझ रहे हैं। कारण इसका है, देखिए, स्कूल बंद होने के कारण, सामाजिक दूरी बढ़ने के कारण और यहाँ पर वो अकेलापन फील कर रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी उनकी समस्याएँ ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है पूरा। इसमें आपको यही बताया जा रहा है कि ये जो मानसिक स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए आईसीसी और यूनिसेफ के बीच में समझौता हुआ है, उसका मेन कारण क्या है कि कोविड काल में 10 से 19 वर्ष के जो बच्चे हैं वो मानसिक समस्याओं से जूझ रहे हैं। उसका कारण क्या है, स्कूल बंद थे और लोगों से वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे थे, बातचीत नहीं कर पा रहे थे, सामाजिक दूरी बढ़ी, अकेलापन बढ़ा, जिसकी वजह से मानसिक स्वास्थ्य की समस्या उनके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो उसी के लिए यहाँ पर जागरूकता फैलाने के लिए आईसीसी और यूनिसेफ ने आपस में समझौता किया है। आशा करता हूं क्वेश्चन का डिटेल क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस देश ने हाल ही में अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नोरी लॉन्च किया है। इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण कोरिया ने जो है हाल ही में अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नोरी को लॉन्च किया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको याद रखना है। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी जानते हैं। देखिए इसमें सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि दक्षिण कोरिया ने हाल ही में अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नोरी लॉन्च किया है, जो कि दक्षिण कोरिया में पूरी तरह से विकसित और निर्मित है। यानी कि स्वदेशी का मतलब सारा कुछ जितना भी पार्ट्स उसमें इस्तेमाल हुआ है, जो भी सामान उसमें लगा है, वो सब देश के अंदर ही उपलब्ध करे, अ, किया गया है और वहीं पे बनाया गया है, इसलिए स्वदेशी निर्मित है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि यह सैंतालीस मीटर का रॉकेट न, अ, नोरी, यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है, ठीक है, नोरी इसका नाम है, स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया है। और नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि यह तीन चरणों वाला रॉकेट है और इसके पहले और दूसरे चरण, अ, पांच रॉकेट इंजनों द्वारा संचालित है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दक्षिण कोरिया ने यहाँ पर सबसे पहली बार यहाँ पर स्वदेश यानी अपने देश में सारे कलपुर्जे जो निर्मित हैं उनसे इन्होंने रॉकेट बनाया और इसको लॉन्च किया, ठीक है, और ये सफल भी रहा, जिसकी वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसे आपको याद रखना है। तो आशा करता हूँ डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि इनमें से किस देश ने हाल ही में हाइपरसोनिक मिसाइल प्रौद्योगिकी का सफल परीक्षण किया है, जिसे पहले से ही रूस और चीन द्वारा तैनात किया जा रहा है। यानी कि इस हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल रूस और चीन पहले से ही कर रहा था, लेकिन अभी हाल ही में किसने हाइपरसोनिक मिसाइल प्रौद्योगिकी का सफल परीक्षण किया इन चारों में से? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number B, America. America के द्वारा जो है हाल ही में हाइपरसोनिक मिसाइल प्रौद्योगिकी का सफल परीक्षण किया गया है और इस मिसाइल का जो है पहले से ही रूस और चीन जो है इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने सुरक्षा के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आशा करता हूं कि आपको यहां पर क्लियर हुआ होगा। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि अमेरिका ने हाल ही में वर्जीनिया के वाल्पस में नासा के फैसिलिटी में हाइपरसोनिक मिसाइल प्रौद्योगिकी का सफल परीक्षण किया है, जिसे पहले से ही रूस और चीन जो है इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि चीन ने अगस्त 2021 में, जबकि रूस ने हाल ही में जिरकोन नामक एक हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। यानी कि अमेरिका से पहले ही जो है चीन ने हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया, सफल रहा और उसे इस्तेमाल भी कर रहा है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर रूस ने जो है एक 2021 में जो है जिरकोन नामक जो है उसका नाम जो है हाइपरसोनिक मिसाइल का क्या है, जिरकोन नामक हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। यानी अमेरिका से ये दोनों देश जो है हथियारों को बनाने में या मिसाइल टेक्नोलॉजी में काफ़ी आगे चल रहे हैं, मतलब कंपटीशन दे रहे हैं वो भी अमेरिका को। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश ने नया शिक्षा कानून पारित किया है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, चीन ने जो है हाल ही में नया शिक्षा कानून पारित किया है और चीन की राजधानी बीजिंग है, इसे भी याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं या नए शिक्षा कानून में क्या कुछ बताया गया है चीन की तरफ से, उसे भी देख लेते हैं और समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि चीन ने बच्चों पर दबाव कम करने के लिए अपने यहाँ शिक्षा से संबंधित एक नया कानून पारित किया है, जो सीधे तौर पर पढ़ाई को लेकर बच्चों के दबाव को कम करेगा। देखिए बच्चों पर होमवर्क और ऑफ साइट ट्यूशन का डबल काफ़ी प्रेशर यहाँ पर देखा गया, डबल काफ़ी प्रेशर देखा गया। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको क्लियर करना चाहूँगा, जैसे आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ भी एजुकेशन सिस्टम में ऐसा ही कुछ है, जैसे कि बच्चे स्कूल जाते हैं, वहाँ पर पूरे जितने भी छः घंटे या चार या पाँच घंटे टाइम एक्सपेंड करते हैं और हर क्लास का अपना एक होमवर्क उनको मिलता है और उसके बाद से भी जब वो घर आते हैं तो अलग से ट्यूशन करने जाते हैं, तो ये डबल प्रेशर उन पर बढ़ जाता है। यानी वहाँ भी पढ़ कर आ रहे हैं, फिर से घर पर आए, थोड़ा सा रेस्ट किया, फिर ट्यूशन चले गए, तो इससे काफ़ी वो प्रेशर में आते हैं और कुछ समस्याएँ हो सकती हैं उनको। तो देखिए इसमें मैंने आगे बताया कि जिसके बाद से सरकार ने बच्चों को इससे राहत देने की कोशिश की है, यानी कि ये डबल जो वर्क हो रहा है, डबल प्रेशर बन रहा है बच्चों पे, तो इससे जो है उनको राहत देने का प्रयास होगा। चीन में ये जो नया शिक्षा कानून यहाँ पर बना है, इसे आपको याद रखना है। देखिए अगले पॉइंट में मैंने बताया कि शिक्षा का नया कानून मुख्य विषयों में होमवर्क और ऑफ साइट ट्यूशन के जुड़ाव दबाव को जो है कम करने का प्रयास करता है। देखिए काफ़ी ये ज़्यादा ही प्रॉब्लम की बात है कि अगर आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़ रहे हैं या किसी भी अदर स्टेट बोर्ड से भी पढ़ रहे हैं तो आप कोचिंग का सहारा लेते हैं, आप स्कूल से पढ़ कर आते हैं, उसके बाद से कोचिंग का सहारा लेते हैं और आप पे मतलब डबल प्रेशर रहता है कि पढ़ाई कंटिन्यूस करनी है, थोड़ा सा भी आपको माइंड को रिलैक्स नहीं पड़ता है, इसलिए आप पे दबाव बना रहता है। तो चीन में इस सिस्टम को थोड़ा सा कम करने का प्रयास किया जाएगा इस शिक्षा कानून के द्वारा। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 25 अक्टूबर 2021 किसके द्वारा यहाँ पर दिए गए, इसे आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 25 अक्टूबर 2021 किसके द्वारा दिए गए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा जो है सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में जो है पुरस्कार जो है जितने भी अभिनेता थे, सिंगर थे, जिन्होंने पुरस्कार जीता उनको यहाँ पर किसके द्वारा दिया गया था, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा, ये भी याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी जान लेते हैं। देखिए इसमें पहले पॉइंट में मैंने बताया कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जो कि 25 अक्टूबर 2021 को वितरित किया गया, दिया गया, ये जो है नई दिल्ली में उपराष्ट्रपति एम या वेंकैया नायडू के द्वारा जो है यहाँ पर दिया गया था। और देखिए इस पुरस्कार में यानी कि कंगना रनौत को उनकी film Manikarnika the queen of Jhansi और पंगा के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया। अगर क्वेश्चन आपसे बन जाए, पूछा जाए कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कंगना रनौत को दिया गया था। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि अभिनेता मनोज बाजपेयी को हिंदी फिल्म भोंसले के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार और धनुष को तमिल फिल्म असुरन के लिए जो है पुरस्कार मिला है। अगर पूछ लिया जाए कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया था, तो ये आपको याद रखना है मनोज यहाँ पर बाजपेयी को दिया गया था। और इनकी किस फिल्म के लिए, भोंसले फिल्म के लिए जो है इनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला यहाँ पर, ये याद रखना है। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस अभिनेता को सम्मानित किया गया, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से जो है रजनीकांत को जो है यहाँ पर सम्मानित किया गया है। काफ़ी ये फेमस आपके अभिनेता है, लोकप्रिय हैं, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि वयोवृद्ध अभिनेता रजनीकांत को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और इसमें नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि प्रियदर्शन द्वारा निर्देशित मलयालम फिल्म मरक्कर अरबिकाड़ लिनते सिंघम को जो है सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको याद रखना है। पूछा जाए कि सर्वश्रेष्ठ, अ, फीचर फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म ने जीता, तो देखिए यहाँ पर प्रियदर्शन द्वारा निर्देशित मलयालम फिल्म मरक्कर अरबिकाड़ लिनते सिंघम को दिया गया है। यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार, इसे आपको याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि बी प्रॉक को हिंदी फिल्म केसरी के गाने, अ, तेरी मिट्टी के लिए जो है बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार मिला है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये गाना काफ़ी फेमस था, काफ़ी अच्छा सॉन्ग भी था। इसके लिए जो है बी प्रॉक को जो है यहाँ पर, अ, मेल प्लेबैक सिंगर का पुरस्कार मिला है सर्वश्रेष्ठ। ठीक है, अगले पॉइंट में मैंने बताया कि संजय पूरन सिंह चौहान को हिंदी फिल्म बहत्तर हुरे के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशन का पुरस्कार दिया गया है। अगर पूछ लिया जाए कि सर्वश्रेष्ठ निर्देशन का पुरस्कार किसे मिला है, तो यहाँ पर याद नाम, आ, नाम आपको याद रखना है संजय पूरन सिंह चौहान को। किस फिल्म के लिए? बहत्तर हुरे के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशन का पुरस्कार मिला है। तो आशा करता हूं कि ये फिल्म से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर देखिए कई सारे क्वेश्चन करंट अफेयर के बन जाएंगे, जो डिटेल्स होते हैं क्वेश्चन के मैं उनको भी कवर करने का प्रयास करता हूं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अ, है हमारा क्वेश्चन नंबर 9। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि ऑस्कर 2022 के लिए भारत के तरफ से किस फिल्म को प्रतिस्पर्धा के लिए भेजा जाएगा। इन चारों विकल्पों में से अगर आपको आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। आप सभी को पता है कि सिनेमा जगत का सबसे ऊंचा अवार्ड कह लीजिए या ऊंचा पुरस्कार कह लीजिए वो ऑस्कर होता है। तो ऑस्कर 2022 के लिए भारत की तरफ से किस फिल्म को प्रतिस्पर्धा के लिए भेजा जाएगा, तो वो है आपका कुंजुगल। इसे आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। और ये सारे क्वेश्चन जितने भी मैं करा रहा हूँ आने वाले एग्जामों में, चाहे आप किसी भी एग्जाम को देने जा रहे हैं, उनमें पूछे जा सकते हैं। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि ऑस्कर 2022 में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि होगी तमिल फिल्म कुंजगुल। अब ये कैसी फिल्म है, तमिल फिल्म है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने बताया कि तमिल फिल्म कुंजगुल कंकड़ को ऑस्कर 2022 में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि घोषित किया गया है, यानी कि इस फिल्म को ऑस्कर के लिए भेजा जाएगा एज ए भारत की तरफ से। ठीक है, अगले पॉइंट में मैंने बताया कि यह फिल्म 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म के अकादमिक पुरस्कार के लिए प्रतिस्पर्धा करेगी। ठीक है, इसे आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि चौरानबेवें अकादमिक पुरस्कार 27 मार्च 2022 को लॉस एंजलिस में आयोजित किया जाएगा। यानी कि ये जो आपका चौरानबेवां अकादमिक पुरस्कार है ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा, लॉस एंजलिस में, और कब किया जाएगा, 27 मार्च 2022 को। इसी के लिए जो है यहाँ पर भारत की जो तमिल फिल्म है कुंजगुल, इसको प्रतिस्पर्धा के लिए भेजा जाएगा। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि कुंजगल ने अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, महोत्सव रॉट रैंडम रेडैम 2021 के 50वें संस्करण में शीर्ष सम्मान प्रतिष्ठित टाइगर अवार्ड भी जीता है। इसीलिए इस फिल्म को जो है भारत की तरफ से यहाँ पे प्रतिस्पर्धा के लिए यहाँ पर भेजा जाएगा ऑस्कर 2022 में। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत, यहाँ पर आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया जाएगा, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना का शुभारंभ किया जाएगा। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उसको भी जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने बताया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 अक्टूबर 2021 को प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना शुरू करने के लिए उत्तर प्रदेश का दौरा करेंगे और वो यहाँ पर 9 मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन भी करेंगे। यानी कि उत्तर प्रदेश के अंदर 9 मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन कौन करेगा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और ये किसके अंतर्गत करेंगे? प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के अंतर्गत इन 9 मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे 25 अक्टूबर 2021 को। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि यह योजना देश भर में स्वास्थ्य सेवा की आधारभूत संरचना को मजबूत करने के लिए सबसे बड़ी अखिल भारतीय योजनाओं में से एक होगी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ये योजना जो है पूरे देश भर में स्वास्थ्य सेवा की आधारभूत जो संरचना है, पूरा जो पूरा इंफ्रा यहाँ पे सिस्टम इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको मजबूत करने के लिए सबसे बड़ी अखिल भारतीय योजनाओं में से एक है। तो जाहिर सी बात है कि अगर प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल कॉलेज हो जाएगा तो वहाँ की हेल्थ फैसिलिटी काफ़ी इंप्रूव हो जाएंगी, यानी कि लोगों को बहुत ज़्यादा समस्याएं नहीं होंगी किसी भी बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन का डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा और उम्मीद करता हूं कि जितना भी मैंने क्वेश्चन आपको कराए यहाँ पर 25 अक्टूबर के करंट अफेयर के अंतर्गत वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और किसी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लीजिएगा। क्वेश्चन को लेकर या क्वेश्चन के डिटेल को लेकर कैसा भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं सभी का जवाब देता हूं। इसके साथ ही साथ वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन और अप्रिसिएशन मिलता है। हमें लगता है कि हम जो वर्क कर रहे हैं या कार्य कर रहे हैं वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको इससे फ़ायदा मिल रहा है, इसलिए आप वीडियो को लाइक कर रहे हैं, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिल रहा है इस कार्य को करने के लिए। इसके साथ ही साथ आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं दूसरे दोस्तों को, ताकि अगर आपको इससे हेल्प मिली तो आप दूसरों को शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प मिले, क्योंकि हम जो कुछ भी इस चैनल पे प्रोवाइड करते हैं सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अगर आपको लाभ मिल रहा है तो दूसरों को शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से, उसको जब तक आप प्रेस नहीं करेंगे, दबाएंगे नहीं, तब तक कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं पहुंच पाएगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जब कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड की जाएगी इस चैनल पे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वीडियो मिस नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।